नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि जनगणना 2021 में लगे कर्मचारियों का प्रशिक्षण जो होने वाला है वो कैसे होगा और प्रशिक्षण के दौरान जो यात्रा भत्ता और निश्चित भत्ता जो दिया जाएगा वो कितना दिया जाएगा और सरकार के द्वारा एक आदेश के तहत किस तरह निश्चित किया गया है, तो संपूर्ण जानकारी आपको इस वीडियो के माध्यम से दी जाएगी। क्योंकि जनगणना 2021 का कार्य जल्द ही यानी कि अप्रैल 2020 से शुरू होने वाला है और किसी भी कार्मिक की ड्यूटी अगर जनगणना के दौरान लगती है तो उसके लिए प्रशिक्षण बहुत ज़रूरी होता है। तो इसके प्रशिक्षण के दौरान संपूर्ण देश में अगर देखा जाए तो प्रशिक्षण किस प्रकार से आयोजित किए जाएंगे और प्रशिक्षण के दौरान जो कार्मिक प्रशिक्षण लेने के लिए जाएंगे तो उस दौरान जो यात्रा भत्ता और कुछ आवश्यक मानदेय जो तय किया गया वो कितना है, तो संपूर्ण जानकारी इस वीडियो के माध्यम से बताएंगे। और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो अवश्य कर लीजिए, क्योंकि आगे भी आपको जनगणना से संबंधित कई वीडियोज़ आगे भी मिलने वाले हैं। क्योंकि जनगणना के कार्य के दौरान जो एप्लीकेशन का कार्य होगा वो बहुत ही महत्वपूर्ण होगा और उसका मानदेय भी ज़्यादा है। तो ऐसी स्थिति में आपके लिए हेल्प इस यूट्यूब चैनल के माध्यम से की जाएगी, तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी नहीं भूलना है। तो देखते हैं क्या है जनसंख्या जनगणना 2021 में लगे कर्मचारियों के प्रशिक्षण का कार्य। तो चलिए शुरू करते हैं। तो ये आदेश है जनगणना कार्य निदेशालय राजस्थान की ओर से, जो भारत सरकार के गृह मंत्रालय से संबंध रखता है, बीस जनवरी बीस फरवरी 2020 का। और इसके अंतर्गत प्रशिक्षण को लेकर बात की गई है। यहाँ पर आप ये देख सकते हो कि जनगणना के सफल आयोजन के लिए सबसे महत्वपूर्ण पहलुओं में से एक है जनगणना अधिनियम के तहत नियुक्त पर्यवेक्षक, प्रगणक और जनगणना पदाधिकारियों का प्रशिक्षण करवाना। संकलित किए गए आंकड़ों की गुणवत्ता सुनिश्चित करने में प्रशिक्षण अत्यंत महत्वपूर्ण है। विशेष रूप से नई पहल को प्रस्तावित किया जा रहा है, जैसे मोबाइल ऐप से आंकड़ों को एकत्रित किया जाना, संपूर्ण कार्य के वास्तविक समय पर प्रबंधन के लिए C M M M S portal का प्रयोग किस प्रकार से किया जाएगा। तो इसका जो प्रशिक्षण दिया जाएगा, क्योंकि इस बार कुछ नया होने वाला है, क्योंकि इस बार की जो जनगणना होगी वो मोबाइल एप्लीकेशन के माध्यम से होगी। मोबाइल एप्लीकेशन के माध्यम से जो कार्य किया जाएगा, इससे पहले पेपर मोड से होता था, तो ऐसी स्थिति में कुछ महत्वपूर्ण हो जाता है और मोबाइल का प्रशिक्षण देना सभी के लिए ज़रूरी होता है। और इसके लिए दरअसल क्या किया जाएगा, इसके लिए वृहद स्तर पर एक प्रशिक्षण कार्यक्रम की योजना तैयार की गई है। 100 राष्ट्रीय प्रशिक्षकों से प्रारंभ कर जो कि 1800 मास्टर प्रशिक्षकों को प्रशिक्षित करेंगे। 100 राष्ट्रीय प्रशिक्षक होंगे जो 1800 मास्टर प्रशिक्षक को तैयार करेंगे और यही मास्टर ट्रेनर होंगे वो तैंतालीस हजार तीन तैंतालीस हज़ार पाँच सौ, तैंतालीस हज़ार पाँच सौ फील्ड प्रशिक्षकों को प्रशिक्षण करेंगे। और यही जो फील्ड प्रशिक्षक होंगे ये तीस लाख प्रगणक और सुपरवाइजर को प्रशिक्षण देंगे। मतलब सबसे पहला काम होगा राष्ट्रीय प्रशिक्षक, वो राष्ट्रीय प्रशिक्षक मास्टर प्रशिक्षक को तैयार करेंगे और ये मास्टर प्रशिक्षक है वो फील्ड प्रशिक्षकों को तैयार करेंगे और यही फील्ड प्रशिक्षक होंगे ये प्रगणक और सुपरवाइजर को लोग को प्रशिक्षण देने का कार्य करेंगे। और उसके बाद में इसका जो आयोजन किया जाएगा, क्योंकि सबसे महत्वपूर्ण बात, जो प्रशिक्षण लेने के लिए कर्मचारी जाएंगे उनके लिए कुछ वित्तीय सुविधाएं दी गई है, यानी कि उनको आवश्यकता अनुसार या फिर उनकी योग्यता अनुसार उन्हें कुछ मानदेय दिया जाएगा। जैसे इस विशाल आयोजन में विस्तृत व्यवसाय करने के लिए पर्याप्त वित्तीय और प्रशासनिक सहयोग की आवश्यकता होगी। तदनुसार प्रशिक्षण प्रगणक, पर्यवेक्षक और अन्य जनगणना पदाधिकारियों के लिए प्रशिक्षण भत्ता है वो तीन सौ पचास रुपये प्रतिदिन के हिसाब से दिए जाने का प्रावधान है। और इसके अतिरिक्त लंच, पानी और चाय की व्यवस्था के लिए इन्हें एक सौ पचास रुपये प्रत्येक प्रतिभागी और प्रतिदिन के हिसाब से दिया जाएगा। इसके साथ ही मकान सूचीकरण और मकान गणना और राष्ट्रीय जनसंख्या रजिस्टर के लिए प्रशिक्षण के लिए जिनमें कम से कम पचास व्यक्तियों के लिए पाँच सौ पाँच हज़ार रुपये प्रति बैच और जनगणना जनसंख्या गणना के प्रशिक्षण के लिए पाँच हज़ार प्रति बैच का प्रावधान भी किया गया है। और यह राशि जिला प्रशासन द्वारा प्रशिक्षण हेतु स्थल, भवन, प्रोजेक्टर, ऑडियो सिस्टम अन्य के लिए उपयोगी रहेगी। प्रशिक्षण में उपस्थित होने के लिए दे तीन सौ पचास का प्रशिक्षण भत्ता जनगणना पदाधिकारी द्वारा जनगणना के फील्ड कार्य के सफलतापूर्वक पूर्ण होने और संबंधित पदाधिकारियों के रिकॉर्ड जमा होने के उपरांत पी एफ एम एस और डी बी टी के माध्यम से उनके बैंक खाते में जमा करवाया जाएगा। इसके अलावा पाँच हज़ार रुपये की राशि है वो उनको अलग से दी जाएगी। तो इस प्रकार से आप देख सकते हो जो मास्टर्स ट्रेनर्स होंगे उन्हें जो फील्ड पर्यटन उन्हें प्रतिदिन के हिसाब से पंद्रह सौ रुपये का भत्ता दिया जाएगा। तो इस प्रकार से अगर आप भी इस कार्य से जुड़ना चाहते हैं तो आप अपने संबंधित तहसील कार्यालय से संपर्क करें और वहां से अपना नाम जरूर लिखवाएं, क्योंकि ये राष्ट्रीय कार्य है, इसमें सहयोग और सहभागिता हम सबके लिए ज़रूरी है। आशा करता हूँ मेरे द्वारा दी गई जानकारी आप सबके लिए उपयोगी साबित होगी। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।